नमस्ते दोस्तों, आज सुनिए शिवानी जी की लिखी हुई एक लंबी कहानी किशुनली। शिवानी जी की कहानियों और उपन्यासों की प्रशंसा करने के लिए मेरे पास शब्द ही नहीं हैं। प्रस्तुत है उनकी कहानी किशुनली। आप भी इस कहानी का आनंद उठाइए। अपने पाठकों के चिरंतन उपालंब से मैं इस बार भी मुक्त नहीं हो पाऊंगी। उनका एक प्रश्न मुझे हमेशा बींधता है, मेरी प्रत्येक नायिका अपरूप सुंदरी ही क्यों होती है? किंतु चाहने पर भी मैं क्या आज उसके नुकीले चिबुक को भोतरा बना सकती हूँ? उन कर्णायत आँखों की सुदीर्घ पलकों की चिलमन को किस कैंची से कतर दूँ? उन प्रफुल्ल रसीले लाल अधरों कपोलों की उस पहाड़ी आड़ू सी मोहक ललछौही आभा को किस रबड़ से मिटा दूँ? इतने वर्षों में भी पानी की टंकी के पास खड़ी तन्वी सुंदरी किशुनली की अर्ध खुली देह की चमक मुझे किसी दिवा स्वप्न के बीच सहसा चौंधिया जाती है। अरे ओ बौड़म, घड़ा मत छू लेना कहीं, क्या कर रही है यहाँ खड़ी खड़ी, भाग जा। पानी भरने आई तिवारिन कहती तो वो खिलखिलाकर उनके भरे घड़े को पैर की ठोकर से उलटकर भन्ना कर भाग जाती और देखते ही देखते नन्हे काले बिंदु सा बन गया उसका काला फटा लहंगा सड़क के मोड़ से विलीन हो जाता। किसी मैराथन रेस के धावक की भांति नन्हा सीना फुलाए भागती वेगवती किशुनली को पकड़ भी भला कौन सकता था। अचानक ही वो पगली न जाने किस गांव से अल्मोड़ा आ गई थी। उस पर उस उन्मादनी का उन्माद भी विचित्र था। कभी झील सा शीतल, कभी पहाड़ी वन अरण्य को झुलसाने वाली अग्निज्वाला सा उग्र। लोगों का कहना था कि शुक्ल पक्ष में पूर्णिमा की चतुर्दशी और पंचदशी को ही वो अधिक बौरा उठती थी। पहले पहल वो पानी की टंकी के पास आकर खड़ी हुई तो कौतूहली भीड़ ने उसे घेर लिया था। मैंने भी उसकी वो दिव्य सौंदर्य छटा अपने घर की खिड़की से ही देखी थी। काला लहंगा, नीली क्रेप की कुर्ती, कुर्ती पर कसी काली वास्कट जिसके प्रत्येक बटन विधुर काज के औदार्य से उसका नन्हा मोहक उभार उन्मुक्त होकर पहाड़ी सफ़ेद डांसी पत्थर की अबरकी चमक से हमें चौंधिया गया था। हाय हाय, ये बेशरम छोकरी किस गांव का मुंह काला करने यहाँ आ गई? कौन है रितु, कहाँ से आई है? किंतु प्रत्येक प्रश्न को उसकी दूधिया हंसी ने झाड़ू बुहार कर दूर फेंक दिया था। तूड़ी के उस पुष्ट तने से अपने नग्न कनक निकष स्निग्धा पीठ को साधे वो अपनी दोनों पतली गोरी टांगे फैलाकर बैठी और उसका चिथड़ा बन गया लहंगा जीर्ण विवर्ण छतरी के से घेरे में फैल गया था।
उसकी चुप्पी देख भीड़ के एकाध उद्धत छोकरों ने कंकड़ मार दिए और वो किसी द्रप्त निशाचर सी दांत पीसती एक बड़ा सा पत्थर उठा भीड़ को मारने दौड़ी। फिर भीड़ के घेरे को चीरती अमानवीय वेग से सड़क के मोड़ से अदृश्य हो गई। फिर तो ये पगली का नित्य का नियम बन गया। दिन भर न जाने कहाँ कहाँ घूमती, सड़कों से फटे कागज़, टूटे टीन के डिब्बे, चिथड़े बटोरती और जहाँ गिरजे की घड़ी ने सात का घंटा बजाया कि वो ठीक टंकी के पास खड़ी हो जाती। इतवार के दिन तो कभी कभी किशुनली झुरमुटे अंधेरे में ही टंकी का नल खोल नहाने बैठ जाती। उस दिन गिरजे की घड़ी में घंटे बड़ी सुबह से ही बजने लगते और उसी भ्रम में शायद पगली समय से पहले ही वहाँ आ जाती थी। मुझे उसे देखने में बड़ा आनंद आता था, शायद इसलिए कि वो नहाते नहाते अपने सुंदर चेहरे को नाना हास्यास्पद मुद्राओं में बिचकाती, स्वयं ही खिलखिलाने लगती थी। कभी अपनी लाल लाल जीभ को सर्पिणी की चिरी जिह्वा की तीव्रता से लपलपा कर अपनी पतली नाक छू लेती, कभी अपनी चोटी को दोनों कपोलों पर लपेट दाढ़ी सी बना लेती और कभी खुले नल के नीचे लाम तूम होकर पसर जाती। कभी कभी निसंकोच अपने सारे कपड़े उतार कर वो टंकी पर रख देती तो मैं लज्जा से मुंह फेर लेती। कुछ क्षणों के लिए उसकी लज्जा जैसे स्वयं मेरी ही लज्जा बन जाती। हाय, कैसे निर्मोही निर्दयी माँ बाप होंगे इसके, जो इस पागल किशोरी को यहाँ भटकने बहा दिया, कोई देख ले तो। किंतु किशुनली को किसी ऐसी संभावना की चिंता नहीं रहती। वो बड़े आराम से अपना स्फटिक सा उजला एक एक अंग रगड़ रगड़ कर चमकाती, बाल धोती, कभी कभी अपनी विलवित स्नान प्रक्रिया के बीच मेरी उपस्थित का आभास पा अपने दिव्य स्मत का आह्वान भी मुझे दे देती। अपनी शंख ग्रीवा के झटके से मुझे वो कई बार बुला चुकी थी। एक दिन अपने मौन स्नेही आमंत्रण का उचित प्रत्युत्तर न पा उसने खींच कर एक ढेला मेरी ओर फेंका और मुझे भद्दी भद्दी गालियां दे ही रही थी कि मेरे गुरु शास्त्री जी लोटा बाल्टी लेकर वहां नहाने आ गए। उनको देखते ही मैंने हटने की चेष्टा की, पर उनकी दृष्टि मुझ पर पड़ चुकी थी। तू क्या कर रही है यहाँ? तभी तो मैं कहता हूँ ये साली हरामजादी शहर भर के छोकरे छोकरियों को मारने महामारी सी ही यहाँ आई है। आज ही पुलिस में खबर कर दो, इसे थाने में बंद ना करवाया तो मेरा नाम परमानंद पांडे नहीं। जा भाग बच्चा, हड़ी हड़ी। मुझे उनका वो हड़ी हड़ी कहना उस दिन बेहद अखरा था। हड़ी हड़ी कहकर तो पहाड़ में कुत्ते को दुरदुराया जाता है। बेचारी पगली क्या कुत्ता थी, पर वो जितना ही हड़ी हड़ी कर रहे थे किशुनली उतनी ही अबाध्य धृष्टता से खिलखिलाती नल के नीचे करपुट साध पानी भरकर उनकी ओर उछालती जा रही थी।
अंत में शास्त्री जी ने उसे हाथ पकड़ घसीट दूर झटक नल के नीचे अपनी बाल्टी लगा दी और विष्णु विष्णु कहकर नहाने लगे। मैं सोच रही थी पगली अब निश्चय ही उन्हें पत्थर मारेगी, पर वो पेड़ के नीचे वैसी अचल मुद्रा में खड़ी थी जिसमें वो झटकी गई थी। एक टक वो ऐसे क्या देख रही थी शास्त्री जी को? उसका विवेकहीन उन्माद सहसा प्रौढ़ गांधीर्य में कैसे बदल गया? क्या शास्त्री जी का गोरे फिरंगी जैसा गौरवपूर्ण रंग उसे बांध रहा था या दीर्घ देही व्यक्ति संपन्न शास्त्री जी की सुदीर्घ शिखा? उसकी उपस्थिति से एकदम ही उदासीन निर्भीक शास्त्री जी बार बार अपनी यज्ञोपवीत की डोरी रगड़ते और जितनी अधिक ठंड लगती उतनी ही जोर से विष्णु विष्णु जपने लगते। नहा धोकर उन्होंने बाल्टी भरी, लोटा लिया और खड़ाऊं खटकाते चले गए। एक बार भी उन्होंने किशनुली की ओर नहीं देखा। पगली को तो जैसे सांप सूंघ गया था। उन दिनों मैं शास्त्री जी से संस्कृत पढ़ने उनके घर जाया करती थी। कुछ उनके छोटे से सुघड़ घर का शांत परिवेश और कुछ गुरु पत्नी का स्नेह पगा आतिथ्य मुझे नित्य समय से कुछ पूर्व ही वहाँ खींच ले जाता। जिस कमरे में मैं पढ़ती थी वही शास्त्री जी की बैठक थी और वही था उनका अध्ययन कक्ष। एक बड़ा सा पहाड़ी फीड़ा कमरे में बिछा रहता। पूरी दीवार पर देवी देवताओं के चित्रों से भरे दस दस साल पुराने कैलेंडर टंगे रहते। बीचों बीच मेनका विश्वामित्र का बड़ा सा कांच मढ़ा चित्र था। तभी रवि वर्मा का ये चित्र पहाड़ के प्रायः प्रत्येक घर की दीवार पर लटका मिलता था। एक बाँ आंखों पर धरे मुनि विश्वामित्र और पुत्री को गोद में लिए अपूर्ण लावण्यमयी मेनका। मैं कुछ देर काकी के साथ चौके में गप मारती, उनके बनाए स्वादिष्ट पहाड़ी व्यंजन चखती। ले ले खा ले जल्दी, अभी तेरे कक्का पूजा में बैठे हैं। काकी पत्थर की रकाबी में कुरकुरे गाबे मेरी ओर बढ़ा देती। ताजी जरगे की पत्तियां दे गया था आज नागमल, सोचा गाबे बना दूं, तेरे कक्का को बहुत पसंद है। चावल की पिट्ठी में उन खस्ता गाबों को मुंह में धरते ही तब लगता था इनसे स्वादिष्ट और कोई व्यंजन हो ही नहीं सकता। ठीक आठ बजे खड़ाऊं खटकाते शास्त्री जी आते, वनौषधि पर्व के पांच श्लोक सुनते। मजाल है जो एक बार भी श्लोक सुनाने में जिह्वा अनुशासन शैथिल्य से अटक जाए। परस्मैपद आत्मनेपद के रूप में सुस्वादु गाबों का सारा स्वाद बिगाड़ कर रख देते। इस बीच काकी उनके लिए दूध का गिलास और बादाम मुनक्कों की तश्तरी रख जाती। काकी के स्निग्ध चेहरे को उनके चिरंतन घूंघट की यवनिका और भी स्निग्ध बना देती थी। गोरा रंग, लंबे पहाड़ी पिठिया का तिलक जो उनके प्रशस्त ललाट को बीचों बीच विभक्त करता, उनकी मांग के सिंदूर संगम से मन मोह लेता था। पिठिया पर चिपके अक्षत के दाने, जिन्हें मैंने अन्य पहाड़ी स्त्रियों के तिलक दानों की भांति कभी बिखरते नहीं देखा। धीमी आवाज़ में वो पति को नित्य एक ही मृदु आदेश दे जाती, दूध थोड़ी देर में पीना, चुटकंत अर्थात बेहद गर्म है।
मेरी समझ में नहीं आता कि ऐसा चुटकंत दूध काकी लाती ही क्यों है, जिसे पीने के लिए शास्त्री जी को सुदीर्घ प्रतीक्षा करनी पड़ती है। मैं नित्य ही देखती थी कि दूध पीने को शिशु से आतुर बने कक्का कई बार पीतल का भारी गिलास उठा उठा कर होंठों से लगाते और फिर झुंझला कर गिलास नीचे रख कर बड़ी देर तक दग्ध होंठों को जीभ से चाट चाट कर सहलाते रहते। कई बार बड़ी चेष्टा से मुझे अपनी हंसी रोकनी पड़ती थी। मेरी समझ में नहीं आता था कि जब बेचारे शास्त्री जी दूध पीने को इतने अधीर रहते हैं तो काकी इसे ठंडा करके क्यों नहीं लाती। वो तो बहुत बाद में एक दिन काकी ने ही बताया कि स्वयं शास्त्री जी का ही आदेश था कि चुड़कन दूध लाया जाए, जिससे ऊपर डली मलाई की गहरी तह के नीचे नवीन मलाई की तह पर तह जमती चली जाए। मैं प्रायः ही सोचती थी कि शास्त्री जी ऐसे सुदर्शन व्यक्ति हैं और काकी का ऐसा रूप रंग, यदि उनके कोई पुत्री होती तो निस्संदेह अपरूप सुंदरी होती। किंतु निसंतान दंपति को अपने संतान न होने का कोई दुख नहीं था। पूरे शहर में काकी अपने उदार स्नेही स्वभाव के लिए प्रख्यात थीं और शास्त्री कक्का की अपनी धर्मार्थ वृत्ति और विद्वता के लिए वैसी ही धाक थी। उनके यजमानी में शहर का लगभग संपूर्ण समृद्ध वर्ग बंधा था। पूजा पाठ, श्राद्ध, तर्पण, उपनयन, विवाह संस्कार अर्थात जन्म से लेकर मृत्यु तक के एक एक अनुष्ठान में उनकी उपस्थिति अनिवार्य रहती। पितृपक्ष में तो उनके यजमानों को समय से पूर्व ही उनकी बुकिंग करनी पड़ती, वो भी अग्रिम दक्षिणा चुकाकर। इसी से शास्त्री जी के गृह की समृद्धि काकी के मृग चर्म मढ़े पिटारों से छलकती रहती। कितनी ही लक्ष्य वर्तिकाओं को शास्त्री जी अब तक संपन्न करा चुके थे और प्रत्येक बार काकी नए नए आभूषणों से जगमगाती, पास पड़ोस की आंखें चौंधिया देती। कितने शाल दुशाले, तिब्बती आसन, नमदे, चुटके मृगचर्म प्रायः ही उनकी पथरीली छत पर पहाड़ी क्षणिक धूप में सूखने फैलाए जाते, पर काकी के औदार्य ही के कारण कभी किसी को उनसे ईर्ष्या नहीं हुई। न जाने कितने बवासीर के रोगी उनसे आ आकर मृग चर्म मांग ले जाते। बवासीर की एक ही रामबाण औषधि है ये पन्याणी जीव, वैद्य जी ने कहा है। इसे बिछाकर बैठो तो शत्रु सम अर्श चुटकियों में दूर। चटपट काकी याचक को मर्ग चर्म का टुकड़ा निकालकर थमा देती हैं। उस पर अतिथियों की तो वो प्रिय विश्राम स्थली थी। मित भाषणी हंसमुख काकी का सबसे बड़ा गुण था उसका वही आतिथ्य प्रेम। यहाँ तक कि उसके औदार्य का अनुचित लाभ उठा अधिक भीड़भाड़ होने पर प्रतिवेशी कभी कभी अपने अतिथियों का सरप्लस कोटा भी उनके मत्थे मर जाते और मजाल थी कि काकी के सुंदर चेहरे पर एक भी शिकन तो खिंच जाए। आज कहते भी लज्जा होती है कि एक दो बार हमने भी ऐसा ही किया था और मुझे ही प्रायः उस अप्रिय प्रस्ताव की संदेश वाहिका बना गुरुगृह भेजा जाता। बड़ी अनिच्छा से ही मैं गुनगुना कर पूछती, काकी फलां आए हैं, हमारे यहाँ बड़ी भीड़ है, अम्मा ने पूछा है आपके यहाँ जगह होगी, सिर्फ सोने यहाँ आएंगे, खाना वहीं खा लेंगे।
वाह, ये भी भला कोई पूछने की बात है। जा जा अभी भेज दे। तुम्हार पौण हमारे पौण, अर्थात तुम्हारे मेहमान हमारे भी मेहमान हैं। और खाना वहाँ क्यों खाएंगे री? दो जनों की रोटी बनाने में क्या तेरी काकी के हाथ छिल जाएंगे? असल में काकी के उदार आतिथ्य का दूसरा प्रस्ताव पहले से ही अपेक्षित रहता। आज तक भला किसके अतिथि को काकी ने खाना नहीं खिलाया। फिर एक बात और थी, हमारे सनातनी गृह में भी प्रगति की लहर समय से कुछ पूर्व ही पहाड़ी चौके के कठोर नियमों को विकृत कर चुकी थी। चौके में न प्याज का प्रवेश निषिद्ध था, न लहसुन का। पिछवाड़े के कमरे को सुदृढ़ दुर्ग की मोर्चाबंदी से सुरक्षित कर यदा कदा भारी भड्डू में पहाड़ी पुष्ट बकरे की सुस्वाद बोटियां भी भदकती हमारे नथनों और हथपिंडों को समान रूप से आलोड़ित करने लगी थीं। उधर काकी का चौका था कट्टर बामड़ी चौका। दही में गुथा आटा, सात्विकी मसालों से बनी सब्जियां और मंदी आंच में औटाए गए दूध के खीर ताजे, जिनमें चावल के एक एक दाने को पहले शुद्ध घृत में मलमल कर चुखाया जाता। स्वाभाविक था कि हमारे अतिथि, जो शायद हमारे यहाँ दो दिन ही टिकते, ऐसे अलभ्य आतिथ्य का चुग्गा पाकर चार दिन और पैर पसार कर पड़े रहते। कक्का की वैदूर्य मणि सी चिकनी देह का गौरवर्ण भले ही देवदत्त रहा हो, उनके कपोलों की लालिमा में काकी के ही निपुण उदार हाथों का प्रचुर योगदान था। शायद ही कोई ऐसा पहाड़ी गहना होगा जो काकी के पास ना हो। टीप, काले मखमल की पट्टी में गुथा गुलबंद, लड़ी वाले झुमके, सतलड़, पचलड़, चूहा दंती पहुंची, झांवर, लच्छे, अनोखे और छागल। फिर भी वो कभी कभार सब गहने पहनती थीं। हाथ भर कांच की चूड़ियाँ, बड़ा सा सिंदूर का टीका और मांग भर सिंदूर। बचपन में प्रायः ही मैं उनसे कहानी सुनने जाती। असल में कहानी का लोभ मुझे वहाँ नहीं ले जाता, क्योंकि जितनी ही सुंदर काकी थीं उतनी ही नीरस उनकी कहानी हुआ करती थी। एक तो उस बेचारी के पास एक ही कथानक था, शेर और लोमड़ी का उबाऊ प्रसंग। आरंभ से ही बेचारी पहले मोड़ पर लंगड़ाने लगती और दूसरे ही मोड़ पर हाँफ कर पसर जाती। शेर ने कहा, भाग रही लोमड़ी, खबरदार जो अब इधर आई, और आज्ञाकारिणी लोमड़ी दुम दबाकर भाग जाती। मुझे हमेशा यही लगता था कि काकी है लोमड़ी और कक्का है शेर। बेचारी अपनी ही कहानी सुना रही हैं। कहानी सुनता ही कौन था, मैं तो उनके सुवासित आंचल की एक अनोखी सुगंध सूंघने जाती थी। बार बार उनकी मखमली बेल लगी मदीने की साड़ी के आंचल में मुंह छिपाकर मैं निरर्थक कृत्रिम जिज्ञासा का जाल फैलाकर पूछती, फिर क्या हुआ काकी? पढ़ा है कि नायिका भेद के अनुसार शंखिनी या पद्मिनी की देह परिमल की भी ऐसी ही महिमा होती है। सुगंध काकी के आंचल तक ही सीमित नहीं है, उनका एक एक अंग उस अनामा सुगंध से सुवासित है, ये मैं धीरे धीरे जान गई।
अभी कुछ दिन पूर्व मेरी प्रवासिनी पुत्री ने मुझे विदेश से एक बहुमूल्य परफ्यूम की शीशी भेजकर लिखा था, मुझे पता है तुम्हें परफ्यूम के लिए विशेष दुर्बलता रही है, लिखना ये कैसी लगी। आजकल ये यहाँ की बहुचर्चित परफ्यूम है। मैं उसे कैसे लिखूं कि वर्षों पूर्व एक महीने की आंचल की दुर्लभ सुगंध को मेरी स्मृति के नथुने अब भी बिसरा नहीं पाए हैं और उसे आंखें बंद कर सूंघती हूँ तो विदेश की ये बहुचर्चित सुगंध भी नगण्य लगती है। तब मैंने एक दिन काकी से पूछ भी लिया था, काकी तेरे सारे शरीर में ये सुगंध आती है, और उसके उत्तर ने मुझे स्तब्ध कर दिया था। क्या सचमुच ऐसा भी संभव है? मेरे बाबूजी कस्तूरी मृग का शिकार करते थे, काकी ने हंसकर कहा। मेरी माँ कहा करती थी, जब मैं पैदा हुई तो मेरी माँ ने दो काम किए। एक तो चट से नाल कटते ही ताज़ा रक्त मेरे होंठों पर लगा दिया, जिससे दाड़िम के फूल से लाल लाल बने रहें, और फिर मेरी कटी नाल को कस्तूरी के बीड़े में लपेट चूल्हे के नीचे गाड़ दिया। बाबूजी की वजह से कस्तूरी मृगों के बीसियों बीड़े तो हमारे यहाँ पड़े रहते थे। नवजात शिशु के अधरों पर कटी नाल के ताजे रक्त प्रलेपन का पहाड़ी टोटका मैं पहले भी सुन चुकी थी। लड़के की नाल कचहरी में गाड़ी जाती है जिससे वो डिप्टी बने, और लड़की की चूल्हे के नीचे जिससे वो दक्ष गृहिणी बने। पहाड़ के इन दोनों नियमों से भी मैं अनभिज्ञ नहीं थी, किंतु कस्तूरी के सुवासित बीड़े में नाल का लपेटा जाना तो निश्चय ही काकी की जननी का निजी अभिनव प्रयोग रहा होगा। काश मेरी माँ ने भी ऐसा ही किया होता, मैं सोचती और फिर फिर उसकी उंगलियां पकड़कर सूंघती। अपनी उस घातक बीमारी में भी तो शायद तभी काकी अंत तक कस्तूरी के बीड़े सा ही महमह महकती रही थीं। काकी की चर्चा करते करते पगली को तो मैं भूल ही गई हूँ। वैसे आज यदि काकी जीवित होती और मेरी इस कहानी को पढ़ती, क्योंकि मेरी हर कहानी को वह पढ़ती अवश्य थी। अखबार वाले से मैं पूछती रहती हूँ, री अरे अकबरिया, शिवानी की कोई कहानी छपी है क्या? उसने मुझकर हंसकर जब ये अभिज्ञता थमाई थी, उसके बाद फिर मुझे तब आधी लिखी गई इस अधूरी कहानी को पूरा करने का दुस्साहस नहीं हुआ था। आज यदि वो इसे पढ़ती तो शायद सबसे बड़ी आपत्ति उसे इस संबोधन पर ही होती। वो क्या उसे कभी पगली कहने देती? उसी ने इस बदनाम नाम से उसे मुक्त दिलवाने उसका नाम धरा किसना। यही नाम कालांतर में काकी के अनंत लाड़ दुलार से छलकता बन गया था किशुनली। एक दिन जब वो उग्र रणचंडी बनी भीड़ के पीछे भारी गलडोल पत्थर लिए भाग रही थी और द्रुत वेग से भागती उन्मादिनी की बटन विधुरा नीली कुर्ती से उसकी अनावृत संगमरमरी काया का औदार्यपूर्ण प्रदर्शन भीड़ के मंचलों से अश्लील सीटियां बजवा रहा था, तभी कभी गाली न देने वाली काकी के मुंह से पहली बार उस अशोभन संबोधन का उच्चारण सुना था। अरे हरामी के जनों, क्या तुम्हारे घर में माँ बहनें नहीं हैं? अगर कल तुम्हारी जवान बहनें ऐसे पगला कर नंगी उघाड़ी सड़कों पर भागने लगीं तो नामर्दों, क्या तुम ऐसे ही सीटियां बजाओगे?
अरे कुछ तो शर्म करो, ये पंत पांडे जोशियों का मोहल्ला है। यहाँ झिझाड़ के दीवान और कसून के पांडे के घरों में शंख घंटे बजते हैं, सीटियाँ नहीं। सबको जैसे सांप सूंघ गया। घूंघट की यवनिका में अवतरित और उसी में अंतर्हित हो गया वो रौबदार चेहरा तो उन्हें झाड़ पिलाकर अदृश्य हो गया, किंतु फिर दिन भर तूड़ी के पेड़ के नीचे आकर बैठ गई पगली को किसी ने नहीं छेड़ा। शायद पगली के उन्मादग्रस्त दृश्य के किसी कक्ष में काकी की उसी फटकार से कृतज्ञता का प्रथम अंकुर उगाया था। न जाने कैसे उनका घर पहचान पगली उसी संध्या को उनके यहाँ पहुँच गई और उनके पथरीले आंगन में टांग पसार कर अपने फटे कागज, टीन, चिथड़ों की पोटली छाती से चिपकाए पसर गई। काकी ने तो कभी खाज से गले किसी लावारिस कुत्ते को भी अपने आंगन से नहीं दुरदुराया था। शास्त्री जी किसी विवाह का पौरोहित्य निभाने लखनऊ गए थे। काकी ही गृह की एक छत्र निरंकुश सम्राज्ञी थी। बस उसी दिन उसे शरण ही नहीं दी, नया नाम भी दे दिया, किसना। मुझे छत पर चढ़कर काकी ने पुकारा, अरे देख जा कौन आया है आज मेरे यहाँ। गई तो देखा पगली काकी के तखत पर लंब पसार लेटी है। हाय राम, कैसा बदल दिया है तूने इसे काकी, आज तो पगली पहचान ही में नहीं आ रही है। मैंने हंसकर कहा तो काकी ने आंखें तरेर कर मुझे चीर दिया। खबरदार जो अब इसे पगली कहा, आज से इसका नाम है किसना। क्यों है नारी किसना? और किसना खुक खुक कर हंसने लगी। हाय काकी, कैसे मोती के से दांत हैं इसके। अरे पूरे दो कोयले घिसे हैं, अंगुली भी काट खाई कटखन्नी ने, देख। सचमुच काकी की अंगुली पर पट्टी बंधी थी। पगली को नहला धुला साड़ी पहना मांग पट्टी कर काकी ने उसका चोला ही बदल दिया था। अरे तेरा कोई पुराना ब्लाउज हो तो दे जाना, मेरा सलूका तो बहुत बड़ा पड़ रहा है इसे। मैं माँ उत्साह से अपना एक लगभग नया ब्लाउज ही ले आई थी। वैसे है बदजात बड़ी कमीनी। काकी की आंखों में नवार्जित वात्सल्य की सहस्र तरंगें उठ उठ कर गिर रही थीं। जैसे ही कुर्ती के बटन लगाए तड़ातड़ खोलने लगी। मैंने मारा एक चिमटा, तब जाकर समझी। मैंने कहा, अब बटन खोलेगी तो ऐसे ही चिमटा मारूंगी। हाय काकी, क्या तू इसे अब हमेशा यहीं रखेगी? मैं मनी मन अपने उग्र तेजी गुरु की काल्पनिक क्रुद्ध लपटों से झुलसी जा रही थी। अचानक ही काकी मुझे झांसी की रानी से भी अधिक महिमामयी लगने लगी थी। और क्या क्या इसका सर्वनाश कराने राह के चौराहे पे छोड़ दूंगी? खुद ही जब आकर मेरे आंगन में पसर गई है तो साफ जाहिर है भगवान ने ही इसे यहाँ भेज दिया है। आज तक जिसने संतान सुख नहीं दिया उसने आज स्वयं ही मेरी रीति कोख भर दी। काकी की आंखें छलछला उठी थीं। पर काकी, कक्का देख लेना, कभी नहीं रहने देंगे। आते ही तूफान खड़ा कर देंगे। कहेंगे पता नहीं कौन जाता है, हमारे घर की चाय तक तो पीते नहीं। कहते हैं तेरा बाप तेरा मामा सभी तो विलायत में पढ़कर जात गंवा आए हैं, वही कक्का क्या इसे यहाँ रहने देंगे? तेरे कक्का की ऐसी की तैसी। पहली बार मैं काकी के संस्कारी मुख से पति के लिए ऐसा वचन सुन रही थी।
दो दिन तक पगली टंकी पर नहाने नहीं आई और तीसरे दिन कक्का आ गए। फिर वही हुआ जिसकी मुझे आशंका थी। कक्का पहाड़ी मेघ सा गरजे, पर काकी भी निरंतर विद्युत सी चमकती रहीं, अपने निश्चय पर अडिग दृढ़। पगला गई है क्या? एक तो बद्ध उन्मादिनी, उस पर न जात का पता न कुल गोत्र का ठिकाना। ऐसा रंग क्या ब्राह्मण को छोड़कर किसी और ग्रह में हो सकता है? अरे मूरख, कक्का ने गरज कर कहा था, पहाड़ की शाहनियों के लपट मारते रंग के सामने बामणियों का रंग भी कभी टिक पाया है? मुझे तो ये रंग रूप कद काठी में एकदम शाहनी लगती है। किंतु धीरे धीरे अनामा कुल गोत्र की किसना का अतीत स्वयं ही प्रकट हो गया। उसी के गांव के एक मनिहार ने उसे पहचान लिया। वो रयूणी ग्राम के पुजारी देवदत्त भट्ट की पुत्री थी। जन्म से ही बद्ध पगली। माँ बहुत पहले ही मर खप गई थी। एक साल हुआ बाप भी पेड़ के नीचे गिरकर मर गया। ननिहाल में दो मामा बचे थे, दोनों पागल। अनाथा पगली के उत्पात से त्रस्त हो स्वयं ग्राम प्रधानी उसे एक दिन मोटर में बिठाकर अल्मोड़ा पहुंचा गए थे और जैसे बिल्ली को बोरे में बांध कोई दयालु हित चिंतक उसे किसी हलवाई की दुकान के आगे छोड़ आता है, ऐसे ही उसे शायद जानबूझकर ही निसंतान उदार काकी के द्वार पर छोड़ दिया गया था। शास्त्री कक्का को परम असंतुष्ट करके ही उसे अपने गृह में शरण दी थी काकी ने। किंतु किस ग्रह का अनुशासन पगली को बांध सकता? बरामदे से लगा एक छोटा कमरा था, वहीं उसके लिए एक तखत बिछा दिया गया। द्वार पर निरंतर एक बड़ा सा ताला लटका दिया जिससे जंगली बिल्ली भाग न जाए। एक तो काकी के प्रथम दिन का अनुभव बड़ा विकट रहा था। अपनी लगभग एकदम नई साड़ी ही काकी ने उसे पहना बड़े यत्न से उसके उलझे जटाजूट को सुलझा नन्ही नन्ही अनेक गढ़वाली लटियां गूंद दी थीं। थाली में खाना परसकर भी रखाई थीं। थोड़ी देर में छिपकर देखने गईं कि पगली ने खाया या नहीं। मैंने भी दबे पैरों काकी के पीछे खड़ी होकर झांका और सहम कर पीछे हट गई। पूरे चावल के छोटे छोटे गोले बना पगली खिड़की से बाहर फेंक रही थी। अंतिम गोला फेंक फिर उसने दाल का कटोरा सिर पर उलट लिया और ऐसे छपकाने लगी जैसे तेल छपका रही हो। कक्का की अनुपस्थिति में मैं प्रायः ही काकी के पास सोती थी। उस दिन तो काकी ने मुझे विशेष आग्रह से ही बुलाया था, अरे आज सोने जरूर आ जाना, मुझे उसे देखकर न जाने कैसा डर लग रहा है। रात को हम दोनों सोने लगी तो मैंने कहा, काकी बेचारी किसना अकेली सो रही है, यहाँ डाल दूँ उसका तखत? नहीं नहीं, काकी जैसे घबरा गई थी, आज पहला दिन है, वहीं सोने दे, फिर तो मेरे ही पास सोएगी। अभी एकदम अनजान घर में आई है, बिल्ली का छौना भी पालने जाओ तो पहले पहले पंजा मारती है। चल देख आए, सोई है या मरी, कुछ उपद्रव करने में लगी है। धीरे धीरे जाकर हमने एक साथ खिड़की से झांका। आहा, कैसा गुलाब का सा फूल लग रही है नींद में, देख देख, रयूड़ी की है ना, सुना नहीं तूने? बांजे की लाकड़ी टेढ़ी भली, रयूणी की बाणी सेणी भली। अर्थात बांझ की लकड़ी टेढ़ी भी हो तब भी भली है, क्योंकि दब से सुलग जाती है, और रयूण गांव की लड़कियां भेंगी हों तब भी अपरूपी सुंदरी होती हैं।
सचमुच ही नींद में पगली किसना परियों सी ही सुंदर लग रही थी। चपटी पाटी में विभक्त घने काले केशों को काकी ने खूब कस कस कर गूंथ दिया था, जिससे पगली उस दुरूह बुनावट को सहज में खोल ना पाए। काले छापे की साड़ी का पल्लू स्वयं ही नन्हे से घूंघट में सिमट शुभ्र ललाट पर कृष्ण मेघ खंड सा तिरने लगा था। मृणाल दंड सी सुचिक्कन बाहों में से एक सिरहाने दबी थी, दूसरे से दबा नन्हा उबार रह रहकर उठ गिर रहा था। रात बड़ी देर तक हम दोनों बातें करती रहीं। वयस का पर्याप्त व्यवधान होने पर भी काकी मुझे अपनी समवयस्का सखियों से भी अधिक प्रिय थी। सुबह कुछ देर तक ही मैं सोती रही। अचानक काकी ने जोर जोर से झकझोर दिया, अरे उठ उठ जल्दी देख देख तो पगलिया ने कैसा अंधेर कर दिया है। मैं हड़बड़ा कर उठी तो समझ गई कि पगली का उत्पात निश्चय ही असाधारण रहा होगा, नहीं तो काकी उसके लिए पगलिया शब्द का प्रयोग कभी नहीं करती। पैरों में चप्पल डाल मैं गिरती पड़ती भागी। पिंजरे में बंद क्रुद्ध शेरनी सी किसनी पूरे कमरे में चक्कर लगा रही थी। क्यों बंद किया मुझे, खोलो खोलो, वो रह रह कर दोनों मुट्ठियों से द्वार पीटने लगी थी। काकी की यत्न से बंधी असंख्य लटियों के तोरण को उसने नोच नोच कर खोल पूरे चेहरे पर बिखेर लिया था। मेरे दिए गए ब्लाउज की उघड़ी दोनों बाहें ब्लाउज से बेछिन्न होकर खिड़की के जंगलों में बंधी थीं और काकी की काली छपी साड़ी की नन्ही नन्ही पताकाओं की झालर पूरे कमरे में लटकी थी। स्टूल पर चढ़ चढ़ कर ही शायद किसना ने दीवार पर लगी कीलों पर पताकाएं फहराई थीं, क्योंकि स्टूल तीन विवश टांगे फैलाए कमरे के बीचों बीच उल्टा पड़ा था। क्या करूं री अब? काकी बेचारी अपने गोल गोल हाथों को विवश मुट्ठियों में मसलती रुआसी खड़ी हो गई। करोगी क्या? दरवाज़ा खोल दो और भगाओ इसे। मारेगी तब? कभी नहीं देख लेना, तीर सी छिटकेगी। मेरा अनुमान ठीक ही था। पिंजरे में बंद पंछी पिंजरा खुलते ही क्या किसी पर झपटता है? उसे तो बस भाग कर मुक्त होने की ही चिंता रहती है। द्वार खोल हम दोनों दुबक कर द्वार की आड़ में छिप गईं। पगली निकली और पेटी को घुटनों तक उठा उसे पैंट सा बनाए तीर सी भाग गई। उसके जाते ही हम दोनों ने मिलकर जल्दी जल्दी कमरा झाड़ा पोंछा, पगली के उत्पात का एक एक चिन्ह मिटाया, कीलों पर लटकी उसकी दुष्कीर्त की पताकाएं उतारी। अच्छा था जो कक्का घर पर नहीं थे, ये सब देख लेते तो फिर क्या पगली उस घर में रह पाती। दिन भर पगली नहीं लौटी तो संध्या होते ही काकी अनमनी हो गई। मैं गई तो द्वार थामे उदास खड़ी थी। नहीं आई ना? मैंने फुसफुसा कर पूछा, क्योंकि भीतर के कमरे में कक्का को किसी की जन्म कुंडली बनाते मैंने देख लिया था। नहीं, काकी का गला भराया। दिन भर की भूखी प्यासी छोकरी न जाने किस किस द्वार से दुरदुराई जा रही होगी।
अंधेरा हो गया था। मुझे माँ के साथ एक विवाह के रत जगह में जाना था। असल में काकी को बुलाने ही मुझे भेजा गया था। तू नहीं चलेगी काकी? मैंने पूछा। नहीं, उसने कहा और आंखें पोंछ लीं। अपनी माँ से कह देना मेरे सिर में दर्द है, जाती भी कैसे? वो बेचारी तो किसना का मातम मना रही थी। मैं बाहर निकली ही थी कि देखा पगली बीच आंगन में ठीक उसी जगह आकर टांगे बसार कर बैठी है जहाँ पहली बार आकर बैठी थी। खुली पोटली के असंख्य नए बटोरे गए रत्न पूरे आंगन में बिखरे पड़े थे। फटे कागज, दाड़िम के फूल, रंग बिरंगे कपड़ों के चीर और उन्हीं को फिर फिर बटोरती वो होंठों ही होंठों में कुछ बुदबुदा रही थी। कहाँ भाग गई थी तू? काकी कितनी परेशान रही तेरे लिए, जानती है मूर्ख? आने दे कक्का को, देख तेरी क्या गत बनती है आज, मैंने कहा। एकाएक उसकी अलमस्त मुद्रा में खिले चेहरे पर भय की झुर्रियाँ उभर आईं। कक्का का नाम सुनते ही वो सहम गई। इतने ही में मेरी आवाज़ सुन काकी भी बाहर भाग कर आ गईं। मैं जानती थी ये लौट आएगी। मैंने भैरवनाथ का उचेड़ा अर्थात मनौती माना था। हाय हाय, ये क्या गत बना ली है तूने? अरे किस पापी ने पत्थर मार दिया तुझे? नाश हो उसका, ठठरी उठे अभागे की। काकी उसे ऐसे चूमती चाटती सहला रही थी जैसे मृत वत्सा गाय को उसकी बछिया मिल गई हो। सचमुच ही किसी ने बड़ी बेरहमी से उसे पत्थर मार पूरे घुटने की खाल निकाल दी थी। हो सकता है ये खुद ही गिर पड़ी हो काकी, भागती भी तो है ख्योतार की तरह, अर्थात लोहे का बड़ा सा छल्ला। नहीं, मैं गिरी नहीं, मुझे मारा। पगली की कैफियत में उन्माद का स्पर्श भी नहीं था। हाय, किसने मारा मेरी दुलारी बच्ची को? काकी ने उसका धूल दूसरे चिबुक स्पर्श कर बड़े दुलार से पूछा। तेरे बाप ने, कहकर वो बेहया फिर ठीठी कर हंसने लगी। काकी ने उसके उस निर्मम परिहास को भी बड़े ममत्व से ग्रहण कर हंसकर उसे हाथ पकड़कर उठाया और एक दिन पहले पहनाए गए नए पेटीकोट की दुर्गत देख मुंह पर आंचल धर फिर हंसने लगी। तीक्ष्ण नखा किस्ती ने नोच नोच कर पेटीकोट की लंबाई को अत्यंत मोहक ह्रस्वता में परिवर्तित कर घुटनों तक झूलता स्कर्ट बना लिया था। निरभ्र आकाश की धौत चंद्रिका में उसके दोनों घुटने बड़े बताशों से चमक रहे थे। अरे तुझे तो नंगी ही घूमने दिया जाए वही ठीक है। काकी के स्नेह पगे उपालंब में फटकार से अधिक स्नेह की छलकन छलक रही थी। अपने भोले मासूम चेहरे को काकी की ओर उठा पगली ने पूछा, मुझे मारोगी तो नहीं ईजा? उसके उस निर्दोष करुण प्रश्न के साथ साथ स्वतः स्फूर्त वो माँ का संबोधन काकी को वहीं ढेर कर गया। देख रही है, बिना किसी के सिखाए मुझे इजा कहा है इसने, इजा। काकी ने उसे जोर से छाती से चिपटा लिया। अरे मारूं तेरे दुश्मनों को, चल जल्दी तेरे कपड़े बदल दूं। चोट पगली को लगी थी और रो रही थी काकी।
उसके बाद किसनी एकदम शांत बन गई। वैसे भी कृष्ण पक्ष में वो एकदम बदल जाती थी। जहाँ जहाँ काकी जाती, वो पालतू बिल्ली सी उसके शरीर से सटी सटी गाल घिसती, उसके दाएं बाएं घूमती रहती। यही नहीं, काकी ने इसे इस बीच बिनने की सिलाई थमा उल्टा सीधा बुनना भी सिखा दिया था। जब कभी मैं पढ़ने जाती, देखती अंगारों से लहकती बड़ी सी सग्गड़ के आमने सामने गुरुवानी शिष्या की जोड़ी बैठी बिन रही है। काकी उन दिनों पूरी बीस लाइन की एक दुरूह सकरपारी बिनाई डालकर कक्का का स्वेटर बिन रही थी। वर्षों बाद मैं उसे नए ऊन से कुछ बिनते देख रही थी, क्योंकि आज तक जब भी मैंने उसे देखा वो पुराने स्वेटर, मफलर उधेड़, मोजे, दस्ताने कंटोप बिनती रहती। इस वर्ष का स्वेटर दूसरे जाड़ों में दस्ताने मोजों की सृष्टि करता, फिर उसे उधेड़ कंटोप, और जब ऊन एकदम ही तार तार हो जाता तो पुनः उसे रंग वो टाट पर अनोखी दस्तकारी का जाल बिछा देती। इस बार उसने वो नई बिनाई बड़े परिश्रम से लाला बाजार की किसी शाहनी से सीखी थी। एक तो पहाड़ की शाहनियों का जैसा अपूर्व रंगरूप होता है, वैसी बिनाई की दक्षता में परिपक्व होती हैं उनकी उंगलियां। राह चलते राहगीर पर्यटकों के स्वेटर के नमूने भी वो चटपट उतार लेती हैं। ये बहुचर्चित नमूना भी परी शाह की संवाणी जीव ने घोड़ा भगाते किसी अंग्रेज की पीठ पर पड़े स्वेटर से उतारा था। अनेक मोहक गांठों में टेढ़ी मेढ़ी होकर लता पत्र सी घूमती उस बेल का नमूना सीखने में मुझे भी पूरे दो दिन लगे थे। पर नौसिखिया किसनी ने उसे देखती अपने उधड़े ऊन की रंग बिरंगी पट्टी में ज्यों का त्यों उतार लिया था। हे भगवान, बरम राक्षस का दिमाग है छोकरी का, काकी ने कहा और चट उसे अपनी बिनाई का दूसरा पेश थमा दिया था। कैसी सफाई है देख, सदा हाथ है इसका तो। वैसे काकी उसे एक पल भी अकेले नहीं छोड़ती थी। पर उस दिन कक्का सामने बैठे मुझे पढ़ा रहे थे और किसनी बड़े मनोयोग से स्वेटर बन रही थी। उसके इसी अनुकरणीय आदर्श व्यवहार ने शायद काकी को आवश्यकता से अधिक उदार बना दिया था। वो कक्का का चुटकंत दूध लाने भीतर उठकर गईं और कक्का के अधूरे स्वेटर का पल्ला भी वहीं रख गईं। जलते पश्म की दुर्गंध को पहले कक्का नहीं पकड़ा था। अरे ये हंतरैन, अर्थात कपड़ा जलने की दुर्गंध कैसी आ रही है जी? उधर काकी ने भी शायद वो दुर्गंध पाली थी। वो भागती आई तो देखा कक्का के दोनों अधूरे पल्लों का उधड़ा ऊन स्तूपाकार गट्ठर में पड़ा है और उसी से ऊन के टुकड़े तोड़ तोड़ कर मुस्कुराती किसनी हवन सा कर रही है। मशीनी तीव्रता से ही पगलिया ने पूरा स्वेटर ना जाने कब उधेड़ दिया था। पूरे कमरे में अवसन्न चिता किसी दुर्गंध का भभाका भर गया और फिर जब हम सब स्तब्ध बैठे थे तभी न जाने कब उस अनुपम हस्त कौशल का परिचय देने वाली स्वयं कमरे से गायब हो गई थी। अजी सुनते हो, देखो तो आकर पगलिया कैसा अंधेर कर गई है। हाय, इस बुनाई को सीखने में मुझे दस दिन लगे थे। बेचारी काकी सिसकियां भरने लगी थी।
काकी का रोना चीख पुकार सुन मोहल्ले टोले की भीड़ जम गई। उधर शास्त्री जी को पत्नी से जरा सी भी सहानुभूति नहीं थी। ठीक किया, एकदम ठीक किया उसने, तुझे सबक सिखा गई। चौराहे से एक दो और पागल बटोर ला, अल्मोड़े में तो पागलों की कमी नहीं है, टके के दो बिकते रहे हैं हमेशा, जा जा बटोर ला, रहे सहे गर्म कपड़े भी फूंक डाले। शायद किसनी समझ गई थी कि अनजाने में ही उससे कोई गुरुतर अपराध हो गया है, इसी से वो उस बार किसी अनंत पथ की यायावर यात्रिणी बनकर बड़ी दूर निकल गई थी। काकी तो उसके जाने के बाद एकदम गुमसुम बन ही गई थी। मैं जितनी बार पढ़ने जाती मुझे लगता पगली के पागलपन ने अल्पभाषी कक्का को भी कम आहत नहीं किया है। पढ़ाते पढ़ाते अनमयस्क हो दूर दूर तक फैली पर्वत श्रेणियों को शून्य दृष्टि से देखते रहते। एक दिन काकी को पूर्णिमा का प्रसाद देने गई तो देखा छत पर बैठी काकी वानड़ी की ऊंची चोटी को एकटक देख रही हैं। क्या देख रही है काकी? मैंने पूछा। वो देख, वो जगमगाते टवाले देख रही है ना? कहते हैं कुंवारी लड़कियां ही मरने पर टवाल बनकर रात रात भर ऐसे पहाड़ों पर घूमती हैं। उस रात को ही नहीं, अनेक अनेक रात्रियों में मैंने भी उस विचित्र जगमगाते नन्हे सबल ज्योतिपुंजों को देखा है। माँ से एक बार पूछा तो उसने भी यही व्याख्या थमाई थी। मेरी किशुनली भी शायद इन्हीं के साथ घूम रही होगी। काकी का गला भराया। जीती होती तो अब तक मेरे पास भाग आती। हट काकी, डोल रही होगी कहीं, देखना एक ना एक दिन फिर आकर खड़ी हो जाएगी। हुआ भी यही। काकी ने कक्का का उधड़ा स्वेटर भी अधूरा ही छोड़ दिया था। किशुनली की फटे चीथड़ों की पोटली को भी मिट्टी का तेल डालकर जला चुकी थी। अब उसका एक भी स्मृति चिन्ह शायद वो घर में नहीं रखना चाह रही थी। अचानक एक दिन पहाड़ी वर्षा की भांति बिना किसी पूर्वाभास के पगली पूरे सात माह पश्चात पुनः अवतरित हो गई। उस दिन सज्झड़ी वर्षा के बाद सूरज निकला था। काकी ने परात भर मूंग की दाल पीस मुझे भी मुंगौड़ी तोड़ने बुलवा भेजा था। छत पर बैठी वो दाल फेंट रही थी और मैं छत के चमकीले अबरकी पत्थर को कपड़े में तेल लगाकर चिकना कर रही थी कि हम दोनों की दृष्टि एक साथ उस पर पड़ी। हाय देख तो काकी, किशुनली कैसी मोटी होकर आई है। सचमुच ही छोकरी के लाल गालों में जैसे खून चू रहा था। हे भगवान, हे भगवान, किस कमीने ने किया इसका सर्वनाश। काकी के पतले नथुने क्रोध से थरथर कांप रहे थे। क्या हुआ काकी? मैंने आश्चर्य से पूछा ही था कि मेरी दृष्टि उसके छरहरे शरीर के परिवर्तित आकार पर पड़ी, किंतु जिसका सर्वनाश हम दोनों को आपाद मस्तक कंपित कर गया था, उसके अलमस्त मासूम चेहरे पर वही अलहड़ हंसी थी। काकी को देखते ही उसने अपनी दोनों पतली बाहें शून्याकाश में फैला दी, जैसे कह रही हो, आओ जल्दी उतर कर तुम्हें गले तो लगा लूं।
कुछ ही घंटों में पगली के प्रत्यावर्तन और उसकी लज्जास्पद अवस्था का समाचार पूरे शहर में हवा के झोंके सा फैल गया। अगर अब पन्याणी जी ने उस बेहया को अपने यहाँ आश्रय दिया तो शास्त्री जी को अपनी यजमानी से हाथ धोना होगा। उनके रुष्ट यजमान कहने लगे। उनमें हमारा ग्रह भी सम्मिलित था। न जाने किसके पाप का ढोल गले में बाँध कर आई है अभागिनी। उधर स्वयं शास्त्री जी के गृह में भी दिन रात का प्रचंड कलरव गूंजने लगा था। नित्य की भांति शास्त्री जी कक्का हड़ी हड़ी कहते उसे कई बार बाहर खेद आए थे, किंतु जब हाफते घर लौटते तो देखते पगली हाथ पैर से कोड़े मुस्कुराती काकी के घुटनों से सटी बैठी है। उसका निर्लज्ज औद्धत्य और काकी की सशक्त पैरवी कक्का को पराजित कर गई थी। भाड़ में जाएं तुम्हारे यजमान और तुम्हारा समाज, काकी चिल्ला चिल्ला कर कहती, क्या अपनी इस अवस्था के लिए अकेली किसना ही अपराधिनी है? जिस हरामजादे कमीने ने इस नाबालिग असहाय उन्मादग्रस्त छोकरी का सर्वनाश किया है उसे ढूंढ कर पकड़ लाए तुम्हारा समाज, तब मैं जानूं। दोष किसी का और दंड कोई और भोगे, ये कहाँ का न्याय है जी? किशुनली कहीं नहीं जाएगी, मैं पालूंगी उसकी संतान को, भले ही तुम्हारी बिरादरी हमारा हुक्का पानी बंद कर दे। जीत काकी की ही हुई, किंतु समाज ने शास्त्री जी को तत्काल दूध की मक्खी सा दूर पटक दिया। जिस कक्का को देखते ही समृद्ध ग्रहों के यजमान भी विनम्रता से दोहरे हो जाते थे और गुरु चरणनत तल कह नतमस्तक खड़े रहते थे, वही अब उन्हें देखते ही बड़ी अवज्ञा से मुंह फेरने लगे। इष्ट मित्रों ने आना छोड़ दिया, यहाँ तक कि उनकी सगी बहन ने भी उन्हें भाई दूज पर नहीं बुलाया। समाज की अवहेलना मनुष्य को शीघ्रता से श्रीहीन बना देती है, उतना श्रीहीन शायद असाध्य विषम रोग का प्रचंड प्रकोप भी नहीं बनाता। देखते ही देखते कक्का का सुदर्शन चेहरा स्याह पड़ गया, कंधे झुक गए और आंखों में गहन नैराश्य की कालिमा छा गई। एक मैं ही उनसे तब भी पढ़ने जाया करती थी। पढ़ने ही नहीं, किशुनली के भावी शिशु के लिए काकी की जरा जीर्ण सिलाई की मशीन पर कई झबले लबादे कंटोप भी बना बना कर रखाई थी। इसी बीच मेरा कॉलेज खुला और मैं चली गई। गर्मी की छुट्टियों में घर आई तो अम्मा ने ही समाचार दिया, पगली के बेटा हुआ है, एकदम नार काट कर मुंह में डाल ली पंडिताइन ने। शहर भर को नामकंद का न्योता देने में भला क्या पड़ी थी उसे। तुम गई थी अम्मा? मैंने बड़े उत्साह से पूछा। काल जाता वहाँ, अर्थात कौन जाएगा वहाँ? अकेले ही ढोलक पीट पीट कर सोहर गा रही थी, कह रही थी बड़ा सुंदर बेटा हुआ है, एकदम अपनी माँ को पड़ा है। अजी क्या बेटा बेटा कर रही हो बोजियो? बुआ ने खींच कर कहा, ढांट कहो ढांट। और सब जोर से हंसने लगे तो मुझे बहुत बुरा लगा। कितना क्रूर है हमारा समाज। इसी अभागे नवजात शिशु का गला घोंट यदि कपड़े में लपेट किसी ने घूरे में फेंक दिया होता तो शायद समाज को आपत्ति नहीं होती, किंतु किसी दयालु सहृदया संतानहीना गृहिणी ने उसे अपनी रीति गोद में समेट लिया तो समाज ने बंदूक तान ली।
घर भर से बैर मोल लेकर और घातक धमकियों की धज्जियां उड़ाकर मैं उसी दिन काकी से मिलने गई तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। वह जानती थी कि अल्मोड़िए इसे ढांट कहते हैं। ठीक ही तो है, अभागे के बाप का क्या कभी पता लग सकता है? पता नहीं किस राक्षस ने इसका सर्वनाश किया, पर तू ही बता कहाँ फेंक देती इसे। तेरे कक्का ने मुझसे बोलना ही छोड़ दिया है, यही क्या कम सजा है? पर इस दुश्मन को देखती हूँ तो सब दुख भूल जाती हूँ। छातियों में मुंह मारता है तो सच कहती हूँ चेली, वे कुलबुलाने लगती हैं। लगता है अभी अभी दूध उतर आएगा, देख। सचमुच ही काकी की शिशु अधर वंचिता छाती से अपने नन्हे क्षुधातुर अधर सटाए किशनी का ढांट चुपचाप सो रहा था। गोरा रंग, एकदम भूरे बाल, लंबी पलकें और लाल लाल होंठ, एकदम अंग्रेज लगता है काकी। जरा गोद में देना। मैंने कहा ही था कि ना जाने कहाँ से आंधी सी आकर किशुनली काकी के गले में दोनों हाथ डाल उसकी पीठ पर लद गई थी। अरे छोड़ कमबख्त, परे हट, जगा देगी क्या इसे? पर काकी की फटकार का उस धृष्टा पर कुछ असर नहीं हुआ। वो निरर्थक झूला झूलती रही, फिर गोली सी छिटक कर शायद कक्का के कमरे में घुस गई थी, क्योंकि उनकी प्रताड़ना का चिर परिचित स्वर हड़े हड़े सुनते ही काकी हड़बड़ा कर शिशु को मेरी गोद में पटक कर भागी और उसे खींच लाई। फिर पहुंच गई वहां, लाख बार समझाया है वहां मत जाया कर, पर आजकल यही सीखी है, बार बार उन्हें जाकर परेशान करती है। मुझे डर है किसी दिन एक आध हाथ न धर दें पाने जीव। हाय कितना सुंदर है ये काकी, क्या कक्का ने कभी इसे गोद में लिया? मैंने पूछा। अरे लिया क्यों नहीं, आखिर पत्थर तो है नहीं। एक दिन मैं चौके में थी, फिर तू तो जानती है बच्चों पर हमेशा ही जान छिड़कते रहे हैं। ये डलिया में सो रहा था, मैं दबे पैरों देखने आई कि कहीं इसकी पगली माँ तो इसे परेशान नहीं कर रही है। ये अभागी सोने थोड़ी देती है इसे चैन से कभी। जबरदस्ती इसकी बंद आंखें खोल देगी, कभी नाक दबा कर रुला देगी। तब तक देखती क्या हूँ कि पानेजू इसे डलिया से उठा गाल से लगाए आंखें बंद किए चुपचाप दुलरा रहे हैं। और जानती है, टप टप बड़े बड़े आंसू गिरा रहे थे तेरे कक्का। काकी मुंह में आंचल धरकर हंसने लगी। तूने क्या किया? करती क्या, उल्टे पैरों लौट गई। उसी दिन जान लिया मैंने कि लाख हड़काएं और हड़ी हड़ी करें, मेरे इस करण की ममता ने उन्हें भी बांध लिया है। क्या कर्ण नाम धरा है तूने काकी? कैसा ठीक नाम रखा है? मैंने कहा। तेरे कक्का नहीं धरा है री, पर सुंदर नाम धरने से क्या होता है, बड़ा भी होगा तब भी इसे सब किशुनली का ढांटी कहेंगे, उसने उदास स्वर में कहा। तो क्या हो गया काकी, गुस्सा आने पर पहाड़ के कौन माता पिता अपने पुत्र को ढांट नहीं कहते? पर मैं उस संबोधन के दूसरे घातक डंक की तड़पन से भी परिचित थी। ढांट का शब्दार्थ उतना घातक नहीं है। पहाड़ी में ये शब्द अकर्मण्य पुत्र के लिए ही प्रयुक्त होता है, किंतु वास्तव में इसका अर्थ है अवैध, और उस अर्थ में इसका विष अंग्रेजी के बास्टर्ड से भी कहीं अधिक विष बुझा है।
काकी को समझा बुझा कर्ण को खूब दुलरा कर मैं एक बार फिर अपनी गुरुपत्नी से बिछुड़ गई। इस बार वर्षों का क्रूर व्यवधान दीर्घ से दीर्घ होता अतीत के अनेक प्रिय स्मृतियों को, अनेक स्नेही चेहरों को धूमिल बना मिटाता चला गया। फिर एक पुरस्कार चयन समिति के औदार्य से ही मुझे अपने विस्मृत गुरु का पता मिला था। मैं उस चयन समिति की सदस्य थी और उनकी लिखी एक पुस्तक वहाँ विचारार्थ आई थी। मैंने उसी दिन उन्हें पत्र लिखा। पहाड़ छोड़कर वो काशी चले गए थे। काकी कैसी है? किशुनली और कर्ण की कुशल पूछने का दुस्साहस मैं नहीं कर पाई थी। महीनों बाद उनका उत्तर मुझे तब मिला जब दो दिन पूर्व ही उनकी मृत्यु का समाचार अखबार में पढ़ चुकी थी। आयुष्मती, तुम्हारा पत्र तब मिला है जब ऊपर का सुखद आह्वान स्पष्ट होकर कानों में बजने लगा है। अच्छा हुआ तुमने पत्र लिखा। गुरु की सार्थकता इसी में है कि शिष्य भी उसकी परीक्षा लेने की योग्यता प्राप्त कर लें। पता नहीं किसने और कब मेरी पुस्तक विचारार्थ भेज दी। मुझे किसी पुरस्कार की अब कामना नहीं रही, पर तुम्हारा पत्र पाकर सुखी हुआ। अच्छा है, जाने से पहले कंठ में अटका एक कंटक इसी पत्रोत्तर के माध्यम से शायद निकल जाए और सुख से जा सकूं। तुमने अपनी काकी के लिए पूछा है, वो वहीं है जहाँ चार कंधों पर पहली बार उतरी थी। उसकी जिद है कि चार कंधों में जाएगी भी वहीं से। काशी की मृत्यु कामना ही मुझे यहाँ खींच लाई थी। गंगा तट के एक निभृत अज्ञात कोने में कुटिया बनाकर रहा। लोगों ने वहाँ भी शांति से नहीं रहने दिया। पहुँचा हुआ सिद्ध समझकर मुझे पूजने लगे। फिर एक संस्कृत पाठशाला में चला गया। वहीं एक स्नेही मित्र ने उदर पूर्ति का साधन जुटा दिया। पुस्तकें लिखी, अध्ययन किया, फिर भी मन अशांत अस्थिर बना रहा। फिर चला गया ऋषिकेश, दंडी बनकर घूमा। अंत में हार कर काशी ही लौट आया। यहाँ भी मुझे शांति नहीं मिली। मिलती भी कैसे? मैंने तुम्हारी सती लक्ष्मी काकी को ठगा है और प्रवंचना का अंत ही हार है, ये अब मैं समझ गया हूँ। तुमसे एक अनुरोध है, तुम्हें कभी पढ़ाया है, गुरु दक्षिणा ही समझकर मेरी ये इच्छा पूरी कर देना। सुना है किशुनली नहीं रही, कर्ण बहुत बड़ा आदमी बन गया है। तुम्हारी काकी को उसने अपने साथ ले जाना भी चाहा था, पर वो नहीं गई। मैं जानता हूँ वो कभी नहीं जाएगी। उस छोटे से घर में हम दोनों के यौवन की स्मृतियों की अशर्फियों से भरा घड़ा जो गड़ा है बेटी, उसे छोड़कर कैसे जाएगी? उसके पैरों पर सिर रखकर स्वयं कहना चाहता था, पर गर्ग गोत्री इस नीच ब्राह्मण का ब्रह्म तेज बहुत पहले ही चुक गया है। कैसे कहूँ? न जाने कितनी बार स्टेशन तक जा जाकर लौट आया हूँ। उससे कह देना, किशनी का ढांट ढांट नहीं है, तेरी काकी का ये अधम पति ही उसका जनक है। इससे बड़े पाप की कल्पना क्या कभी की जा सकती है? कभी कभी लगता है मृत्यु की अंतिम घड़ी में मेरे कान में तारक मंत्र देने आए भगवान शंकर भी शायद मेरे पापी कर्ण स्पर्श से सिहर मुझे बिना मुक्त दिए ही लौट जाएंगे। पहली बार शायद काशी की मुक्तदायिनी महिमा मेरे पाप से ही म्लान होकर व्यर्थ हो जाएगी। किंतु दोष केवल मुझ दुरात्मा का ही नहीं था।
उत्कट उन्माद के क्षणों में ही अभागिनी किशुनली मेनका सी ही साक्षात रति रूप में आकर मुझे विवेक भ्रष्ट कर गई थी। मैं जितनी ही बार उसे दुरदुराता, उतनी ही बार चतुरा अभिसारिका के कौशल से वो मेरे संयम का दुर्ग ढहाने आ पहुंचती, और वो भी ऐसा सुअवसर ढूंढकर जब तेरी काकी घर पर नहीं रहती। कभी कभी तो मुझे लगता था उसका वो उन्माद उन्माद नहीं, प्रणयोन्माद है। फिर एक दिन वो अचानक गायब हो गई थी। मैंने सोचा चलो अच्छा ही हुआ, फोड़ा स्वयं फूट गया, मुझे चीरा नहीं लगाना पड़ा। पर वो लौटी और उसका प्रत्यावर्तन मेरे लिए तिलमिलाकर घुलाने वाली मौत बन गया। जैसे जैसे कर्ण बड़ा होता गया, उसकी अद्भुत प्रतिभा, विलक्षण व्यक्तित्व, अस्वाभाविक गांधीर्य मुझे पागल बनाने लगा। वो स्कूल जाता, लड़के उसे चिढ़ाते तो वो चुपचाप ताल सी छलकती आंखें लिए मेरे पास सिर झुकाकर खड़ा हो जाता। बाबू, आज लड़कों ने फिर वही कहा। क्या? मैं अनजान बनकर पूछता। वही किशुनली का ढांट। ऐसा क्यों कहते हैं बाबू? किशुनली तो पगली है, वो मेरी इजा थोड़ी है ना, मेरे बाबू तो तुम हो ना। मेरे जी में आता मैं उस भोले बच्चे को छाती से लगाकर चीख चीख कर कहूँ, हाँ हाँ बेटा, मैं ही तेरा बाप हूँ, पर ऐसा बाप, ऐसा अभागा बाप जो कभी बेटे को बेटा नहीं कह सकता। मैं उसे समझा बुझा कर फिर स्कूल भेज देता। फिर धीरे धीरे वो बड़ा हुआ और एक दिन उसने मुझसे स्वयं ही कुछ पूछना छोड़ दिया। मुझसे उसका उदास और समय से पूर्व ही प्रौढ़ बन गया चेहरा देखा नहीं जाता था। संसार ऐसे अभागों को कितनी दक्षता से पल भर में उनके अभिशप्त अतीत से परिचित करा देता है। उधर किशुनली ने एक दिन बड़े अधिकार से तेरी काकी के सामने ही मुझे जकड़ कर कहा, आज से मैं अलग कमरे में नहीं सोऊंगी, मुझे डर लगता है, सुलाओगे ना अपने पास? उसी भयावह प्रस्ताव से सहम कर मैंने उसी दिन गृह त्याग दिया। अपनी काकी से कहना, विधाता के दंड का मुझे अब भय नहीं है, वो तो इसी लोक में मिल गया। पुत्र के रहते आज तर्पण पिंड की अतृप्त लालसा लिए ही जा रहा हूँ। यही क्या किसी ब्राह्मण के लिए कुछ कम दंड है? किंतु उस सती लक्ष्मी ने यदि मुझे हृदय से क्षमा नहीं किया तो कभी मेरी प्रेत मुक्ति नहीं होगी। उसका क्षमादान ही मेरी चिता दाह शर्मनार्थ तिलांजलि बनेगा। तुम्हारा अशांत कक्का। भारी मन से साहस संजोकर ही मैं गुरु दक्षिणा थमाने गुरुगृह गई थी। काकी को देखा तो पहचान ही नहीं पाई। वैधव्य भी नारी को आपाद मस्तक पल भर में कैसे बदल देता है। जो मोटे मोटे सोने के जंजीर वाले कड़े कभी काकी की गोल गोरी कलाइयों में अटकते थे, वही हाथ उठाते ही उसकी दुबली बाहों के अनंत बने जा रहे थे। कहाँ गया वो गोरा रंग और स्नेह स्निग्ध मुस्कान? जिस आंगन को काकी हमेशा जीभ से चाटा चूट सा बनाए रखती थी, उसे देखकर लग रहा था महीनों से वहाँ झाड़ू नहीं लगी है। तुलसी का पेड़ स्थाणुभूत ठूंठ सा बना ढल गया था। काकी, मैंने डरते डरते अध खुले द्वार की कुंडी खटखटाई। कौन?
वो कुछ कुछ परिचित कंठस्वर सुनते ही मेरा हथपिंड एक पल को अचल हो गया। तब क्या काकी बीमार थी? कौन है भाई? आ जाओ, दरवाज़ा खुला है। क्षीण कंठ का आदेश पाते ही मैं भीतर चली गई। दो पलंग अभी भी वैसे ही बिछे थे, वही तिब्बती नमदे चुटके, दीवार पर वही परिचित रवि वर्मा का चित्र। पश्चिम संध्या के झुटपुटे में अंधेरे कमरे की पलंग से घुल मिल गई काकी की कंकाल सी देह को मैं पहले देख नहीं पाई। मैं इधर उधर देख ही रही थी कि पलंग से एक बार फिर वही क्षीण प्रश्न गूंजा, कौन? और मैं ठिठक कर वहीं खड़ी रह गई। तब क्या मुझे पहचान भी नहीं पा रही थी काकी? फिर मैं आगे बढ़ी। तनिक सा उठने की चेष्टा कर उसने मुझे पहचाना और अपनी छाती पर खींच लिया। इतने वर्षों में भी कस्तूरी मृग की नाभि गंध म्लान नहीं हुई थी। कब तक हम दोनों ने एक दूसरे के आंसुओं से ही वर्षों की अनकही बातें कह डाली, पता ही नहीं लगा। फिर गिरजे का घंटा बजा, वही घंटा जिसकी एक एक गुरु गंभीर गर्जना के साथ कभी काकी का नियमित सात्विकी जीवन बंधा था। सुबह चार का घंटा जब वो उठकर नहा धो चाय चढ़ाती थीं, पाँच का घंटा जब वो कक्का की पूजन सामग्री संजोती थीं, छः का घंटा जब वो अपने भारी भड्डू भगोने को थपथपा कर उलट उसमें गीली राख लगा मुझे अपनी खिड़की से जगाती थीं, अरे उठी या नहीं? कितने वर्षों तक काकी ही मेरी अलार्म घड़ी बनी रही थीं। सात के घंटे के साथ उनकी दाल की अधन चढ़ती, ठीक नौ बजे कक्का का लंच सर्व होता और ग्यारह बजे खटखट सिलाइयाँ खटकाती काकी कभी स्वेटर से मोजे और कभी मोजे उधेड़ दस्ताने बिनने छत पर बैठ जाती। काकी, तू कब से बीमार है? क्या अकेली रहती है यहाँ? भगवान ने ही अकेली कर दिया री, कौन रहेगा यहाँ? देख रही है घर की हालत। उसने करुण हंसी हंसकर छत की टूटी बल्लियों की ओर इशारा किया। सात आठ जीर्ण बल्लियाँ टूटकर बड़ी खतरनाक चेतावनी देती एकदम नीचे लटक आई थीं। उसी भग्न कोटर से रात को नक्षत्र खचित व्योम मंडल की गरिमा निश्चय ही काकी के सिर पर उतर आती होगी। एक बड़ी सी गहरी परात में वर्षा का जल संचित पड़ा था। मुझे उस ओर देखते देख काकी हंसकर बोली, अरे जगह जगह परात गगरे रखने पड़ते हैं, अब पूरा घर टपकने लगा है, किसे बुलाऊं? अब इस करमजले अल्मोड़े में ओढ़ मिस्त्री भी नहीं जुटते, सब खद्दर की टोपी पहनकर नेता बन गए हैं। कर्ण क्या कभी नहीं आता? मैंने पूछा। काकी की आंखों से दो बड़ी बड़ी बूंदें ढुलक गईं। आता क्यों नहीं री, भगवान करे उसके पैर में कांटा न गड़े। कलेक्टरी का इम्तहान पास कर लिया है उसने, तूने सुन ही लिया होगा। खूब बड़ा बंगला है, नौकर अर्दली सब कुछ है। हर हफ्ते चिट्ठी लिखता है, इजा तू यहाँ चली आ, बता कब आऊँ लेने। तू चली क्यों नहीं जाती काकी? कैसे छोड़ दूँ पुरखों की देहरी? लगता है उस कमरे में पाने जू संध्या कर रहे हैं, अभी कहेंगे चाय लाओ पन्याणी जू। रात को भी सोती हूँ तो लगता है चुपचाप बगल में आकर लेट गए हैं। अरे उतनी दूर चली गई तो कहाँ ढूंढेगी उनकी आत्मा मुझे उस परदेश में।
उसकी सरल शंकाहीन आयत आंखों की निर्दोष जिज्ञासा का मैं क्या उत्तर दे सकती थी? पर फिर भी चेली अपनी गर्भ में भी दस माह रखा होता तब भी मेरे कोख के जाए को शायद ऐसा दर्द, ऐसी पीड़ा नहीं होती। हर महीने मनी ऑर्डर भेजता है, चिट्ठी तो हर हफ्ते, बस वही कि ईजा कब आऊँ तुझे लेने। चली जा काकी, ऐसी तबीयत में तो तेरा यहाँ अकेले रहना ठीक नहीं है, मैंने कहा। जाऊँगी जाऊँगी, उसी के साथ जाऊँगी, और कौन बैठा है मेरा? जाऊँगी क्यों नहीं, पर जाऊँगी उसके कंधों पर। वो फिर फिक से हंस दी। मैंने उसे लिख भी दिया है, देख रे करनिया, तू कहीं भी रहे, तुझे अब आना ही पड़ेगा, भले ही हवाई जहाज़ से क्यों ना आए, मुझे कंधा तू ही देगा, चाहे मेरी मिट्टी को एक दो दिन रोकना पड़े। तू तो जानती ही है, पहाड़ में मिट्टी तीन दिन भी पड़ी रहे तब भी नहीं बिगड़ती। मैं तो जानती हूँ वो कहीं भी हो आएगा ज़रूर। काकी की आंखों में एक अनोखी चमक आ गई। जानती है री, उसने मेरा दूध पिया है, आज कौन करेगा विश्वास? पर जब वो अपना नन्हा मुंह मेरी छाती से सटाता, मेरी छातियाँ चड़कने लगती और सच कहती हूँ चेली, चप चप कर वो घूंट घटकता सो जाता। इसी से तो इतनी माया है उसे। कक्का अचानक घर छोड़कर क्यों चले गए थे काकी? प्रश्न पूछते मुझे लगा मैंने पूछकर ठीक नहीं किया। पुत्र महिमा से दब दब दमकती काकी एकाएक बुझ सी गई। मैं आज तक खुद ही नहीं समझ पाई क्यों इतना बड़ा दंड दे गए मुझे। एक तो किशुनली का उत्पात बहुत बढ़ गया था। रात को कभी कभी करमजली हम दोनों के बीच आकर सो जाती थी। पाने जी को तो तू जानती ही है, देव मूर्ति से पवित्र औरत जात से भड़कते थे, उस पर वो नासमझ छोकरी हाथ धोकर उनके पीछे ही पड़ी रहती थी। उन्हें चिढ़ाने में, हड़ी हड़ी सुनने में उसे न जाने कैसा आनंद आता था। मैंने लाख समझाया, देखो कौन उसके माँ बाप बैठे हैं, हम ही ने प्यार किया है, शरण दी है, इसी से तुम्हें बाप समझ कर ही लाड़ दुलार करती है। मेरा ये कहना था कि पाने जी ने तन से मेरे गाल पर एक थप्पड़ धर दिया। पहले तो मैं समझ ही नहीं पाई, आज तक जिन्होंने मुझे फूल की छड़ी से भी कभी नहीं छुआ, उन्होंने बिना बात के झापड़ कैसे धर दिया? वो भी ऐसा कि दो दिन तक उसकी पांचों उंगलियों के निशान मेरे गाल पर उभरे रहे। मैं फिर अपने को रोक नहीं पाई, फूट फूट कर रो पड़ी। बड़ी देर तक वे सिर झुकाए चुपचाप मेरे पास खड़े रहे। लग रहा था गहरा पश्चाताप ही गूंगा बना गया है। न मुझसे ही कुछ कहा न करण से, चुपचाप वैसे ही सिर झुकाए निकल गए और फिर कभी नहीं लौटे। किशुनली को क्या हुआ था काकी? मैंने पूछा। मुझे तो लगता है तेरे कक्का के जाने का दुख ही उसे चाट गया। उन्हें वो कितना प्यार करती थी, मुझे तब पता लगा जब सांझ होते ही वो द्वार पकड़कर खड़ी हो जाती और एक टक सड़क को देखती रहती। मैं ही खींच खींच कर ज़बरदस्ती खाना खिलाती, कपड़े बदलती। एकदम शांत हो गई थी लड़की, ना उत्पात, ना घर से भागना, ना पास पड़ोस की छतों पर पत्थर फेंकना। बस कभी कभी वैसे ही आंगन में अपने चीथड़ों की पोटली छाती से दबाए जोर जोर से रोने लगती, कलेजा दहल जाए ऐसा विलाप।
किशुनली, बाबू की याद आ रही है क्या? मैंने एक दिन उसकी ठुड्डी उठाकर पूछ लिया और कसम खाकर कहती हूँ री, मुझे लगा अब पगली नहीं रही वो, जैसे उसके बाबू की तस्वीर उतर आई थी उसकी पुतलियों में। वो बीमार कब पड़ी काकी? धीरे धीरे उसे बुखार आने लगा, डॉक्टरों को दिखाया। डॉक्टर खजान के पास ले गई, उन्होंने कहा टीबी है, सैनिटोरियम ले जाओ। सब कहने गिरवी रख के गेठिया ले गई। करण को बोर्डिंग में डाल दिया था। छूत छात की बीमारी का क्या ठिकाना। पंद्रह दिन तक पल को भी बाहर जाती तो उठकर वो मेरे पीछे पीछे भाग आती। जब मैंने उसकी हालत गिरती देखी तो डॉक्टरों से लड़ झगड़ कर उसे फिर यहाँ ले आई। मरना ही है तो बेटे का मुंह देखकर मरिया भागी। उसके हाथों से गंगा जल तो घुटक लेगी करमजली। काकी की आंखों के आंसू पोंछकर मैंने कहा, अब बस कर काकी, रहने दे, तेरी तबीयत ठीक हो जाएगी तब सुनूंगी। पर वो बोलती चली गई। मैंने करण को बोर्डिंग से बुलवा लिया। उसके हाथों से गंगाजल पिलाने लगी तो मुंह फेर दिया बच्चात ने कि सुनली राम राम कह चेली, गंगाजल पी ले। देख करण खड़ा है तेरा बेटा, देखेगी नहीं उसे? पर उसने ना ना कर ऐसे सिर हिलाया जैसे सब समझ रही हो। फिर मेरी ओर बाहें फैला दी। मैंने लपक कर उसे छाती से चिपटा लिया। क्यों ऐसे डर गई थी छोकरी? क्या ले जाने से पहले यमदूत डरा रहे थे उसे? थर थर कर उसकी देह कंप मुझे भी कपा रही थी। जब कंप कुछ कम हुई तो मैंने उसे अपनी गोदी में लिटा लिया। उधर बीमारी ने उसका रंग जलाकर कोयला कर दिया था, पर जाने के दिन उसका वही पुराना रंग लौट आया था। वैसी ही दूध सी उजली देह, वैसा ही रूप। बड़ी देर तक मैं उसे गोदी में लिए बैठी रही। थका मांदा करण कुर्सी पर ही सो गया था। एकाएक किशनी ने मेरे दोनों हाथ कसकर पकड़ लिए। क्या हुआ अरे किशुनली? मैंने पूछा, कुछ कहेगी क्या? पर बिना कुछ कहे उसने मेरे दोनों हाथ अपनी छाती से लगा लिए। मुझसे उसकी हालत नहीं देखी जा रही थी। लाख रोकने पर भी मैं अपने को रोक नहीं पाई। मेरी आंखें उसकी बंद मुट्ठी पर पड़े तो उसने फिर मेरी ओर देखा। मुझे आज भी यही लगता है री, जाने से पहले जब वो मेरी ओर टुकुर टुकुर देख रही थी तब वो पागल नहीं थी। उसके मरने से पहले ही उसका पागलपन मर चुका था। वो देखती रही और एकाएक उसकी वो टकटकी जम गई। अरे करण, उठ जल्दी उठ, भट्ट जी को बुला ला। मैंने करण को उठाया। सब पड़ोसी आए बेटी, सबने बिरादरी का बैर भुला दिया। जमीन पर गोबर से पोत कर जब उसे खाट से उतारने लगे तो मुझे होश आया। अरे रुको रुको, वैतरणी का संकल्प तो थमा दो इसे। कैसे वैतरणी पार करेगी अभागी? पाँच रुपए निकाल मैंने उसकी ठंडी मुट्ठी में थमाए। नाक मुंह में सोना डाला। फिर मैंने ही नहलाया था उसे, जिसे इतने सालों तक नित्य नहलाया, उड़ाया, पहनाया, उसे उस दिन जाने की घड़ी में किसी और को कैसे सौंपती?
पहना उड़ा कर सजाया तो लग रहा था दस बारह साल की कोई कुंवारी लड़की सो रही है। फिर मैंने मांग भर सिंदूर लगाया, बड़ी सी बिंदी धरी और घर की सेवा देवी पर चढ़ी जितनी मंगलसूत्र की मालाएं थीं सब उसके गले में डाल दी। भले ही उसे पति सुख नहीं मिला, स्वामी तो होगा ही कहीं। फिर मैंने उसे छाती से लगाकर खूब प्यार किया। चेली कान में राम राम फूंक कर कहा, जा किशनी जा, इस संसार में तो तुझे पति सुख नहीं मिला, पर लोक में जी भर सुख भोगना कृष्णा। एक मैं हूँ जो अब तक अपनी बेशरम मिट्टी ढोती फिर रही हूँ, एक वो थी कि बाप के बिछोह में घुल घुल कर प्राण त्याग दिए। उनके जाने की खबर सुनकर भी तो मैं अब तक नहीं जा पाई। मैं काकी की पलंग की पाटी पर बैठी बैठी ही सेहर उठी। कैसे कहूँगी इस सरला काकी से, किस साहस से भस्म कर दूँ इस पतिव्रता के पति की वसीयत। गया जाकर मैंने करण के हाथों उसकी क्रिया करवाई। पंडा जी को सब कुछ बता दिया, किशनी का बेटा है वो, माँ तो यही थी, पिता ना जाने कौन कसाई था महाराज। मैंने उनके पैर पकड़ लिए, पर जो भी रहा हो पंडा जी, निश्चय ही कोई शाप भ्रष्ट ऋषि मुनि रहा होगा। साक्षात आज्ञाकारी राम है मेरा करण, इसी से हाथों ऐसी क्रिया करा दो महाराज की अभाग्नि को मुक्ति मिल जाए। पंडा जी बड़े भले मानस थे, बोले कुछ चिंता मत करो जजमानिन, थोड़ा रुपया और लगेगा, थोड़ी देर के लिए मैं ही इसके पिता का पाप ओढ़ इसे पिंड दिलवा दूंगा। आहा, ऐसे भी संत हैं इस कलयुग में। मैं अपने बारह तोले की सतलड़ साथ रख लाई थी, वही मैंने उनके पैरों पर रख दी। विधि विधान से उन्होंने क्रियाक्रम करवा दिया और बोले, परम संतुष्ट हो सीधे स्वर्ग को चली गई है इसकी माँ की प्रेतात्मा। कितनी भोली हो तुम काकी, मैंने कहा, इससे वो रुपया अपनी बीमारी के लिए बचा लेती, अब ऐसे बिना दवा पानी के पड़ी हो। अरे तब मैं क्या बीमार थी? काकी भुनभुना गई। बीमारी तो अब छः महीने से लगी है। जिस दिन तेरे कक्का के जाने का तार आया उसी दिन से जो सत्यानाशी बुखार चढ़ा आज तक नहीं उतरा। मैं तुझे आज ही अस्पताल ले जाऊंगी काकी। अरे अस्पताल जाए मेरे दुश्मन, मैं अब जहाँ जा रही हूँ वहाँ जाने में कोई भय नहीं है मुझे। यहाँ तो मुझे छोड़कर भाग गए, वहाँ से क्या भाग पाएंगे? मेरे पहुँचने तक उनकी पगली बिटिया उन्हें जकड़ कर रोक लेगी, चाहे लाख हड़ी हड़ी करते रहें पाने जीव। काकी हंसी और उनका ज्वराक्रांत चेहरा जैसे किसी अदृश्य प्रभा मंडल से उद्भासित हो उठा। जो कुछ सुना उसके बाद अपने गुरु के अंतिम अनुरोध की रक्षा करना मेरे लिए संभव नहीं था। रात किसी तरह काट सुबह की पहली बस से ही मैं लखनऊ लौट आई। भले ही मेरे गुरु की अशांत क्षमादान वंचिता आत्मा अनंत काल तक भटकती रहे, भोली पति परायण काकी के विश्वास मंदिर में प्रतिष्ठित उनके देवोपम पति की मूर्ति को मैं गजनबी की सी हृदयहीनता से खंडित नहीं कर पाऊंगी।
आज जब पता लगा कि काकी को भी इहलोक से मुक्ति मिल गई है तो अपनी उस दिन की विवेकशीलता पर गहन आत्मसंतोष ही हुआ। क्षमा देने वाली जब स्वयं ही अविलंब अपराधी के पास पहुंच गई है, तब मेरी गुरुदक्षिणा का प्रश्न ही कहाँ उठता है। अभी आप सुन रहे थे शिवानी जी की लिखी हुई एक अद्भुत कहानी किशुनली। मुझे पूरी उम्मीद है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, आनंदमय हो।